नमस्कार मेरे प्री किसान भाईयो आज हम बात कर रहे हैं स्वयाबिन की फसल में पहला खाद कब और कितना डालें जिस से स्वयाबिन की बड़वार और स्वयाबिन की ग्रोथ अच्छी हो तो किसान भाईयो सरुप्रत्थम आप स्वयाबिन के अंदर खर्पतवार नासक की हो जाए यानि कि खर्पतवार दो से चार पत्ति का हो जाए उस समय आप स्वाबीन में खर्पतवार नासक दवय का इस्प्रे करें जब खर्पतवार पूर्ण रूप से नश्ट्य हो जाए उसके दो से तीन दिन बाद आप स्वाबीन में यूरिया दस से पंद्रा किलो प् और इसके साथ में आप हुमिक एसिट बीस एमेल प्रती टंकी में मिलाकर आप इसका इस्प्रे करेंगे तु किसान भाइयो इस से स्वाबिन की ग्रोथ अच्छी होगी और स्वाबिन की बढ़वार भी बहुत अच्छी होगी